Prabhat Khabar डॉट कॉम, विश्वास वही, रफ्तार नहीं।
नमस्कार, मेरा नाम है राजेश और आप देख रहे हैं प्रभात खबर। उत्तर प्रदेश में सातों चरणों का मतदान हो चुका है। दस मार्च को इसके परिणाम आने हैं। परिणाम को लेकर कई तरह के कयास भी लगाए जा रहे हैं। इस बीच UP में सातों चरणों के चुनाव के बाद Exit Poll भी सामने आया है। कमोबेश हर Exit Poll में भाजपा की सरकार बनती दिख रही है। सपा का ग्रोथ भी इसमें दिख रहा है। कांग्रेस, बसपा और आप इस रेस से बाहर दिख रहे हैं। इसको लेकर हर नेता के अपने अपने तर्क हैं। इधर UP के चुनाव परिणाम से पहले Bihar में भी इसको लेकर बयानबाजी का दौर शुरू हो गया है। तेजस्वी यादव ने इस पूरे मामले को लेकर तंज कसते हुए कहा है कि Exit Poll की मिठाई भाजपा को खा लेने दीजिए, परिणाम का मिठाई अखिलेश यादव खाएंगे। वहीं कांग्रेस ने उम्मीद जताई है कि उसकी भी सीटें बढ़ेंगी, जबकि भाजपा अपने परफॉर्मेंस को लेकर पूरी तरह से आश्वस्त है और प्रदेश अध्यक्ष संजय जायसवाल का कहना है कि उत्तर प्रदेश में भाजपा की ही सरकार बनेगी। आइए हम आपको दिखाते हैं किसने क्या सब कुछ दावा किया है।
देखिए, जनता के बीच जो काम करेगा, गरीबों के बीच जो काम करेगा, जनता की सुविधाओं के लिए काम करेगा, वह निश्चित तौर पर सरकार पुनः बनाएगा। जिस प्रकार मोदी जी ने लगातार गुजरात में चुनाव जीत करके एक रिकॉर्ड बनाया था, योगी जी उसको निश्चित तौर पर रिपीट करेंगे।
अरे भाई, Exit Poll का लड्डू खाने दीजिए उनको, जीत की असली जो रिजल्ट होगा वो अखिलेश जी लड्डू खाएंगे, क्या चिंता कर रहे हैं। चलिए चलिए, बढ़िए बढ़िए बढ़िए।
चलिए, बीजेपी कह रही है कि तमाम जो दल जो लगातार आवाज उठा रहे थे उनको जवाब जो है Exit Poll ने दिया है, नतीजे आएंगे तो और भी उनको जवाब मिलेगा, वक्त आने दीजिए।
यानी बीजेपी मानती है Bihar में जब Exit Poll आया था तो हमारी सरकार बनना तय था और हमारी सरकार तो बनी गई थी, ये तो चोर दरवाजे से आए थे। Bihar में जब चुनाव हुआ था तो Exit Poll रिजल्ट क्या दिखा रहे थे, किसकी सरकार बता रहे थे? तो ये बीजेपी के लोग सब लोग जानते हैं इस बात को, लेकिन हम इतना ही कहेंगे कि UP में लोग जो हैं सावधान रहें, ये लोग किसी भी हद तक जा सकते हैं।
देखिए, पिछले दस वर्षों में जितने भी Exit Poll हुए हैं सब बकवास साबित हुए हैं। उसकी अलग अलग वजहें हैं। हम ये नहीं कहेंगे कि कि Exit Poll करने वालों ने ठीक से काम नहीं किया किया लेकिन अब वो दौर खत्म है कि जब आप Exit Poll के जरिए नतीजों तक पहुंच जाइए, क्योंकि मतदाता अब समझ गया है कि हमने किसे वोट किया ये बताना नहीं है। इसलिए इस Exit Poll पर भरोसा मत कीजिए, ये Exit Poll झूठ का पुलिंदा है। पंजाब में कांग्रेस की सरकार बन रही है, उत्तराखंड में कांग्रेस की सरकार बन रही है, गोवा में कांग्रेस की सरकार बन रही है। तीन राज्यों में हम पूर्ण बहुमत से आ रहे हैं। उत्तर प्रदेश में हमारे सहयोग के बिना सरकार नहीं बनने जा रही है। तो थोड़ा इंतजार कीजिए, देखिए नतीजे आ जाएंगे।
Prabhat Khabar डॉट कॉम, विश्वास वही, रफ्तार नहीं।